Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 25 August 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 24 August 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपके आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. क्वेश्चन है पहला कि ब्रिक्स ने हाल ही में कितने नए देश को ग्रुप में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, छह देशों को। पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में 22 से 24 August 2023 तक आयोजित किया गया। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने 24 August 2023 को अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात को ब्रिक्स का पूर्ण सदस्य बनने के लिए आमंत्रित करने का निर्णय लिया है। इसकी घोषणा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और ब्राजील के राष्ट्रपति लुइज इनासियो लूला डा सिल्वा के साथ एक संयुक्त मीडिया ब्रीफिंग में की। नए सदस्य 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स का हिस्सा बन जाएंगे। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया? आंसर है इसका option A, Rocketry the Nambi Effect को। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों 2021 की घोषणा 24 August 2023 को किया गया। आर माधवन के द्वारा निर्देशित film Rocketry the Nambi Effect को सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया और सृष्टि लखेरा द्वारा निर्देशित एक था गांव ने सर्वश्रेष्ठ गैर फीचर फिल्म का पुरस्कार हासिल किया है। इसमें इन सबको भी आप ध्यान में रखें। बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट को। बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड सरदार उधम को। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और कीर्ति सेनन मिमी के लिए। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है अल्लू अर्जुन को पुष्पा फिल्म के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड बकुल मटियानी को मिला है स्माइल प्लीज के लिए। सर्वश्रेष्ठ गैर फीचर फिल्म का अवार्ड एक था गांव के लिए दिया गया है। बेस्ट एजुकेशनल फिल्म ये सिरपिगलिन सिपांगल, ये तमिल की फिल्म है, इसे दिया गया है। बेस्ट एनवायरमेंटल फिल्म ये मुन्नम को दिया गया है, ये मलयालम की है। नरगिस दत्त अवार्ड 2023 ये किस फिल्म को दिया गया? आंसर है option C, the Kashmir Files को। राष्ट्रीय एकता पर बनी फिल्म द कश्मीर फाइल्स को नरगिस दत्त अवार्ड 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चंद्रयान थर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है?
आंसर है ऑप्शन ए। दिया गया है कि 23 अगस्त 2023 को चंद्रयान थर्ड की सफल लैंडिंग के साथ भारत चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला पहला देश बन गया है। तो ये गलत है, क्योंकि ये चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला पहला नहीं बल्कि चौथा देश बन गया है। 14 जुलाई 2023 को श्रीहरिकोटा से चंद्रयान थर्ड को लॉन्च किया गया। चंद्रयान थर्ड का उद्देश्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग कराना तथा चंद्रमा की सतह पर शोध कराना है। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला विश्व का पहला देश भी बन गया है। ध्यान रहे, दक्षिणी ध्रुव पर। चंद्रमा पर अब तक अमेरिका, चीन और रूस ने सफल लैंडिंग करा चुका है। 23 अगस्त 2023 को भारत चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला चौथा देश बन गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने 23 अगस्त 2023 को 100 माइक्रोसाइट्स परियोजना के तहत पहला ABDM Microsoft कहां लॉन्च किया? आंसर है ऑप्शन सी, मिजोरम में। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने 23 अगस्त 2023 को 100 माइक्रोसाइट्स परियोजना के तहत पहला ABDM microsite Aizawl Mizoram में लॉन्च किया। ABDM microsite की शुरुआत करने वाला मिजोरम भारत का पहला राज्य बन गया है। माइक्रोसाइट्स की अवधारणा की परिकल्पना देश भर में स्वास्थ्य देखभाल डिजिटलीकरण प्रयासों को मजबूती प्रदान करने के लिए की गई है। परियोजना का उद्देश्य छोटे और मध्यम स्तर के स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के बीच ABDM के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अबुआ आवास योजना की घोषणा निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, झारखंड के द्वारा। अबुआ आवास योजना की घोषणा झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा गरीब लोगों के उत्थान हेतु आवास योजना का शुभारंभ किया गया। इस योजना के तहत राज्य के गरीब और आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों को तीन कमरों का आवास दिया जाएगा। यह मकान पक्के और मुफ्त में दिए जाएंगे। फीडे शतरंज विश्व कप 2023 ये किस खिलाड़ी ने जीता? आंसर है इसका ऑप्शन सी, मैग्नस कार्लसन ने। शतरंज विश्व कप 2023 का टाइटल नॉर्वे के नंबर एक खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन ने जीता। इसमें भारत के 18 साल के युवा शतरंज खिलाड़ी आर प्रज्ञानंद को फीडे विश्व कप शतरंज के टाई ब्रेकर मुकाबले में हार झेलनी पड़ी। पहले टाई ब्रेकर तक प्रज्ञानंद ने कार्लसन को कड़ी टक्कर दी, लेकिन दूसरे टाई ब्रेकर में कार्लसन ने अपने खेल के अंदाज को बदला और प्रज्ञानंद को हार का सामना करना पड़ा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना की शुरुआत की है?
आंसर है ऑप्शन डी, उत्तराखंड की सरकार ने। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा राज्य की महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना प्रारंभ किया गया है। इस योजना के माध्यम से राज्य के उन महिलाओं को लाभ मिलेगा जो महिलाएं विभिन्न उत्पादों का निर्माण करती हैं। इस योजना के तहत राज्य में कार्यरत तमाम महिला समूह द्वारा निर्मित उत्पादों को व्यापक बाजार उपलब्ध कराया जाएगा, जहां जाकर महिलाएं आसानी से अपने उत्पादों की बिक्री कर सकेगी। इस योजना के माध्यम से महिला समूह को अपने उत्पादों को बेचने के लिए किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 में भारत के शूटर अमनप्रीत सिंह ने कौन सा पदक जीता? आंसर है option A, gold medal. ISSF world championship 2023 में भारत को अमनप्रीत सिंह ने पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल में पहला स्थान हासिल करके आईएसएसएफ निशानेबाजी चैंपियन विश्व चैंपियनशिप में भारत को पांचवां स्वर्ण पदक दिलाया। भारत ने अफ्रीका में कितने नए दूतावास खोले हैं? आंसर है ऑप्शन बी, 16। भारत ने अफ्रीका में 16 नए राज सॉरी दूतावास खोले हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत अफ्रीका के साथ संबंधों को उच्च प्राथमिकता दी है। भारत ने अफ्रीका में 16 नए दूतावास खोले हैं तथा भारत अफ्रीका का चौथा सबसे बड़ा व्यापार भागीदार है और इस क्षेत्र में पांचवां सबसे बड़ा निवेशक है। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने हाल ही में किस देश के रेसलिंग एसोसिएशन की सदस्यता को खत्म कर दिया है? आंसर है ऑप्शन ए, भारत की। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने भारतीय कुश्ती संघ डब्ल्यूएफआई की सदस्यता को 24 अगस्त 2023 को समाप्त करने की घोषणा की है। विश्व कुश्ती संघ ने यह फैसला डब्ल्यूएफआई के चुनाव नहीं होने की वजह से लिया। भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह का कार्यकाल खत्म होने के बाद 45 दिनों के अंदर चुनाव कराने थे, लेकिन अलग-अलग राज्य के कुश्ती संघों की याचिका के आधार पर चुनाव में रोक लगाने की वजह से यह संपन्न नहीं हो सका और इसके कारण विश्व कुश्ती संघ ने सदस्यता को समाप्त कर दिया। चीन ने किस देश के समुद्री भोजन के सभी आयात को तत्काल प्रभाव से रोक दिया है? आंसर है ऑप्शन सी, जापान के। चीन ने जापान से समुद्री भोजन के सभी आयात को तत्काल प्रभाव से रोक दिया है। टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर कंपनी द्वारा फुकुशिमा दाइची परमाणु ऊर्जा संयंत्र से उपचारित और विरल जल प्रशांत महासागर में छोड़ने के कारण चीन ने ये फैसला लिया है।
तो चलिए अब 24 अगस्त 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करते हैं। राष्ट्रीय बा, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए ने 22 अगस्त 2023 को राजस्थान के किस अभ्यारण्य को राज्य का पांचवां बाघ अभ्यारण्य घोषित किया है? तो धौलपुर धौलपुर करौली रिजर्व को। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो भारत बना। भारत के निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? तो सचिन तेंदुलकर को। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा है? तो अस्मिता महिला लीग। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो श्रेथा थाविशीन को। समुद्र क्षेत्र की सुरक्षा निगरानी के लिए भारत ने हाल ही में समुद्री टोही विमान डोर्नियर 228 किस देश को सौंपा? तो ये श्रीलंका को। फिल्म अभिनेता इरफान खान के जीवन पर लिखी पुस्तक Irrfan a life in movies के रचनाकार कौन है? तो शुभ्रा गुप्ता है। अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना किस राज्य में आरंभ किया गया? तो ये राजस्थान में किया गया। हाल ही में Bharat petroleum corporation limited BPCL ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो राहुल द्रविड़ को। हाल ही में भारतीय तटरक्षक ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो फिलीपींस के साथ। पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 ये किस थीम के साथ मनाया गया? तो ब्रिक्स और अफ्रीका पारस्परिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी। तो देखते हैं 24 अगस्त 2023 को पूछे गए सवाल का जवाब। फीफा महिला कप 2023 में किसे गोल्डन बूट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो हिनाता मियाजावा को। तो अब आज का सवाल, वर्ष 2022-23 में भारत के कुल वैश्विक व्यापार में आसियान के साथ हुए व्यापार की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत थी? सात दशमलव पाँच प्रतिशत, आठ दशमलव चार प्रतिशत, दस दशमलव छह प्रतिशत या फिर ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दें। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।